तो फ्रेंड्स आ चुके हैं टीम का रिक्वायरमेंट और टारगेट प्लेयर का लिस्ट का दूसरा वीडियो को लेकर के। तो आज का वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSK और RCB के बारे में। तो आज का वीडियो सभी CSK और RCB फैंस के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस होने वाला है और बाकी टीमों का फैंस के लिए भी हो सकता है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये सब टीमें किसको टारगेट कर सकती है, इस टीम का क्या रिक्वायरमेंट है। तो आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है, तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। बट उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी कोई अगला टीम का वीडियो आए तो उसे आप मिस ना करें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम यहाँ पे पहले CSK की बात करें तो यहाँ पे CSK का अगर हम रिलीज प्लेयर की बात करें तो उसमें सबसे बड़ा नाम था यहाँ पे बेन स्टोक्स का, उसके बाद उसके बाद Ambati Rayudu, Sisanda Magala, Kyle Jamieson, Dwaine Pretorius, Akash Singh और भगत वर्मा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बेन स्टोक्स और यहाँ पे अंबाती रायडू का एक दो बड़ा रिलीज इस टीम से हुआ था। और इसके बाद देखें तो इस टीम का ज्यादा रिक्वायरमेंट है भी नहीं, क्योंकि वहाँ पे अपना कोर प्लेइंग इलेवन कोर को तो ये टीम रिटेन करके रखी है। तो इस टीम का अगर मैं यहाँ पे रिक्वायरमेंट की बात करें तो ज़्यादा कुछ रिक्वायरमेंट इस टीम का है नहीं, पर मुझे लगता है कि यहाँ पे सात आठ नंबर पर एक इंडियन फिनिशर चाहिए होगा और एक यहाँ पर देखें तो ओवरसीज डेथ बॉलर है, फिर इंडियन डेथ बॉलर भी काम चल जाएगा। और इसको यहाँ पर देखें तो बैकअप प्लेयर्स चाहिए होगा, मोइन अली का बैकअप चाहिए होगा, जिनके रहाणे का ये टीम बैकअप देख सकती है। और उसके बाद देखें तो पथिराना और वैसे भी ओवरसीज एक डेथ बॉलर है तो उसका बैकअप तो हो ही जाएगा। तो अगर इसका यहाँ पे कुछ हम target players की बात करें तो मुझे लगता है कि यहाँ पे मोइन अली जो टॉप ऑर्डर में इस टीम के लिए खेला करते थे और उसका मुझे लगता है कि बैकअप प्लेयर यहाँ पे Rachin Ravindra ये टीम टारगेट कर सकती है। इसके पास पर्स बैलेंस है तो डेफिनेटली कहीं तो यूज करेंगी और मुझे लगता है कि Rachin Ravindra के पीछे ये टीम जा सकती है। ये टीम मुझे लगता है अजिंक्य रहाणे के यहाँ पे बैकअप के तौर पर यहाँ पे मनीष पांडे को टारगेट करेगी। डेफिनेटली यहाँ पे मनीष पांडे यहाँ पे CSK को सूट करेगा और मुझे लगता है कि यहाँ पर मनीष पांडे का जो यहाँ पे कैरियर डूब रहा था, मुझे लगता है अगर चेन्नई में जाते हैं तो डेफिनेटली ये एक अलग मोड़ लेगा। यहाँ पे यहाँ पे मनीष पांडे के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा होने वाला CSK टीम का। इसके बाद ये टीम यहाँ पे शाहरुख खान के पीछे जाएगी। डेफिनेटली मुझे लगता है कि शाहरुख खान का यहाँ पे हंड्रेड परसेंट है यहाँ पे चेन्नई को टीम का ज्वाइन करना, क्योंकि यहाँ पर देखें तो पिछला सीजन में भी यहाँ पे चेन्नई की टीम यहाँ पे शाहरुख खान के पीछे गए थे, पर यहाँ पे पर्स बैलेंस कम होने के कारण ये टीम उसके नहीं बाय कर पाई थी। पर इस साल ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ पे शाहरुख खान चाहिए भी इस टीम को और उसके लिए यहाँ पे बहुत ज्यादा पर्स बैलेंस है। डेफिनेटली मुझे लगता है कि यहाँ पे शाहरुख खान यहाँ पे अगला सीजन में यहाँ पे CSK के लिए फिनिशिंग करते हुए नजर आए यहाँ पे एम एस धोनी और रविंद्र जडेजा के साथ। इसके बाद ओवरसीज पेस बॉलर में ये टीम क्रिस वोक्स की तरफ जा सकती है। डेफिनेटली मुझे लगता है क्रिस वोक्स भी इस टीम को यहाँ पे सूट करेगा। और फिर यहाँ पे जेराल्ड कोइतेजे, मुझे लगता है क्रिस वोक्स और जेराल्ड कोइतेजे के पीछे ये टीम जाएगी। ये टीम Mitchell starc पैट कमिंस के पीछे नहीं भागेगी। मुझे नहीं लगता कि ये टीम उतना बड़ा बड़ा नाम के पीछे ये टीम जाती नहीं है। डेफिनेटली यहाँ पे देखे तो ये टीम बड़ा नाम बनाती है और मुझे लगता है कि ये टीम यहाँ पे क्रिस वोक्स और जेराल्ड कोइतेजे में से किसी एक को ला करके अपना काम बना लेगी और मुझे लगता है इतना ही काफी होगा इस टीम के लिए, इसको यहाँ पे ज्यादा कुछ चाहिए नहीं। अगला सीजन यहाँ पे एम एस धोनी है तो डेफिनेटली कुछ नहीं चाहिए, ये काम करा लेंगे जो भी है उसी से और मुझे लगता है ये टीम अच्छा है डेफिनेटली। इसके बाद अगर यहाँ पे RCB की बात करें तो वहां पर बैटिंग ऑर्डर सॉलिड है डेफिनेटली। यहाँ पर Faf du Plessis, Glenn Maxwell, Virat Kohli, उसके बाद देखें तो कैमरॉन ग्रीन, दिनेश कार्तिक को ये टीम रिटर्न किया, रजत पाटीदार का वापसी हो रहा है।
और उसके बाद देखें तो अनुज रावत है, महिपाल लोमरोर है, डेफिनेटली इस टीम का यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर सॉलिड है, यहाँ पे बैटिंग में कोई इशू नहीं है, इस टीम को सिर्फ चाहिए बॉलिंग। उस पर देखें तो कई सारा जो एक्सपर्ट है वो बोल रहे थे कि यहाँ पे मे बी इस टीम का यहाँ पे बॉलिंग ऑप्शन बहुत ज्यादा कमजोर है, पर मुझे नहीं लगता कि इस टीम का यहाँ पे बॉलिंग ऑप्शन बहुत ही ज्यादा कमजोर है, क्योंकि उसका अगर यहाँ पे पेसर्स की बात करें तो वहाँ पे सिराज है, उसके बाद विजय कुमार वो अच्छा अभी परफॉर्म कर रहे हैं। इसके बाद देखें तो रेसी टॉपली इस टीम के पास है यहाँ पे डेफिनेटली मुझे लगता है कि यहाँ पे तीन पेसर्स तो इस टीम में ऑलरेडी है, इसको चाहिए होगा एक है यहाँ पे देख तो ओवरसीज पेसर जो गन पेसर्स हो, और उसके बाद मुझे लगता है ये टीम स्पिनर्स के पीछे जाएगी। यहाँ पे ओवरसीज स्पिनर में हसरंगा को लेके ये टीम को फायदा नहीं है। डेफिनेटली बहुत सारा जन बोल रहे थे कि रीबाय कर सकते हैं हसरंगा को, बट मुझे नहीं लगता कि वो बाय करना ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि यहाँ पर देखो तो ग्लेन मैक्सवेल, फैफ डुप्लेसी और कैमरॉन ग्रीन तीन ओवरसीज तो कंफर्म इस टीम का यहाँ पे प्लेइंग इलेवन में रहेंगे ही रहेंगे। और अगर यहाँ पे एक डेथ बॉलर चाहिए होगा तो डेफिनेटली एक ओवरसीज के पीछे जाएगी ही जाएगी। तो मुझे नहीं लगता कि हसरंगा को ये टीम यहाँ पे पैसा इन्वेस्ट करके ज़्यादा जरूरी है लाना, तो इसके अच्छा होगा कि ये टीम इंडियन स्पिनर के पीछे जाए। डेफिनेटली मुझे लगता है कि केकेआर ने जो यहाँ पे सुयश शर्मा के पीछे किया था, आप वहाँ पे बोल सकते हैं कि स्काउटिंग टीम का बहुत बड़ा हाथ था, और मुझे लगता है कि ऐसा ही कुछ करना पड़ेगा यहाँ पे आरसीबी को। मुझे लगता है यहाँ पे मयंक डागर का एक अच्छा ऑप्शन है इस टीम के लिए, यहाँ पे स्पिन में अच्छा एक काम करके रख चुका है यहाँ पे, और मुझे लगता है एक और यहाँ पे स्पिनर चाहिए होगा जो प्रॉपर यहाँ पे गेंदबाज हो, तो मुझे लगता है ये टीम का काम चल जाएगा। और, और इसके पास जो तेईस पॉइंट टू फाइव करोड़ है ना, उसमें मुझे लगता है ये टीम Mitchell starc के पीछे जाएगी। मुझे लगता है कि Mitchell starc से इसे बात करना चाहिए, अगर वो पूरी तरह से अवेलेबल रहने वाले पूरी तरह से सीजन में, तो डेफिनेटली ये टीम यहाँ पे बारह तेरह चौदह करोड़ पंद्रह करोड़ तक भी यहाँ पे दे सकती है Mitchell starc को, क्योंकि यहाँ पे अगर इसका प्लेइंग इलेवन देखें तो बॉलिंग में यहाँ पे विजय कुमार और फिर देखें तो यहाँ पे सिराज तो कंफर्म रहेंगे ही रहेंगे। उसके बाद Mitchell starc आ जाएंगे तो तीन इसका यहाँ पे गन बॉलर हो जाएगा, यहाँ पे बारह ओवर सॉलिड हो जाएगा। इसके बाद इसके पास मैक्सवेल का ऑप्शन है, विजय के बाद मयंक डागर है, उसके बाद कैमरॉन ग्रीन है। डेफिनेटली यहाँ पर देखें तो पांच छह ऑप्शन तो वैसे ही ऑलरेडी हो जा रहे हैं। उसके बाद अगर यहाँ पे देखें तो एक स्पिनर जो मैंने पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ पे स्काउटिंग टीम को अपना ये थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, वहां पे एक अच्छा स्पिनर को लाना पड़ेगा, तो डेफिनेटली इस टीम का यहाँ पे बॉलिंग भी सॉलिड हो जाएगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे कुछ इंडियन पेसर्स की बात करें तो वहाँ पे चेतन साकरिया, कार्तिक त्यागी और शार्दुल ठाकुर, ये तीन नाम है, बट मुझे नहीं लगता कि अगर ये टीम Mitchell starc को बाय करती है तो ये सब तीनों के पीछे जाने वाली है। और वैसे भी देखे तो उतना पर्स बचेगा भी नहीं डेफिनेटली। यहाँ पर अगर Mitchell starc को ये टीम शामिल कर लेती है तो यहाँ पे ज़्यादा पर्स इस टीम के पास बचेगा भी नहीं। और मुझे लगता है कि ये टीम ठीक है, अगर Mitchell starc आ जाते तो डेफिनेटली इस टीम का यहाँ पे बॉलिंग भी अच्छा हो जाएगा, बैटिंग तो कमाल का है ही। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, कल मिलते हैं कोई और दो टीमों को लेकर के, तो तब तक के लिए bye bye and take care.